फिल्म Adipurush का विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा। फिल्म के रिलीज के पहले दिन से ही सोशल मीडिया पे उसे लगातार ट्रोल किया जा रहा है। चाहे वो फिल्म के डायलॉग्स हो, कॉस्ट्यूम हो, वीएफएक्स हो या फिर फिल्म की स्टार कास्ट, लोग हर तरीके से उसको ट्रोल कर रहे हैं। साथ ही लोगों को अपनी पुरानी कहानी से छेड़छाड़ करना कुछ खास पसंद नहीं आया है और उन्होंने मेकर्स पे आरोप लगाया है कि उन्होंने पुरानी कहानी से छेड़छाड़ करके गलती की है। ऐसे में अब फिल्म को लेकर नया विवाद उठने लगा है। फिल्म के अंदर विभीषण की पत्नी सरना का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री तृप्ति पर अब सवाल उठ रहे हैं। फिल्म के अंदर उनका ग्लैमरस अवतार लोगों को कुछ खास पसंद नहीं आया और उन्हें अब सोशल मीडिया पर लगातार ट्रोल किया जा रहा है। फिल्म के अंदर तृप्ति के सीन की बात की जाए तो उन्होंने फिल्म में विभीषण की पत्नी सरना का किरदार निभाया है, जो राम जी के युद्ध के दौरान उनके कैंप में जाती है और विभीषण से पूछती है कि प्रभु राम की बात पर आपको इतना भरोसा क्यों है। इस दौरान वो अपने कपड़े बदल रही होती है, जो सीन लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। दर्शकों का कहना यह है कि फिल्म में इस सीन को डालने का सिर्फ एक ही मतलब था कि लोगों का अटेंशन अपनी तरफ खींचा जा सके। इसको लेकर लोगों ने कई तरह के कमेंट्स किए हैं और ट्विटर पे भी इसे लगातार ट्रोल किया जा रहा है। एक यूजर ने तो ट्विटर पे दो तस्वीरें पोस्ट करते हुए लिखा, ये कोई KamaSutra का Ad है या फिर Adipurush की फिल्म। ऐसे ही कई तरह के कमेंट से पूरा ट्विटर और उनका कमेंट सेक्शन भरा हुआ नजर आया। फिल्म के सीन को देखने के बाद गूगल पे विभीषण की पत्नी कौन है इसे लगातार सर्च किया जा रहा है। वह लोग लगातार फिल्म के अंदर तृप्ति को ढूंढ रहे हैं और उन्हें सोशल मीडिया पे भी ढूंढा जा रहा है। कई लोगों को तृप्ति काफी खूबसूरत नजर आई तो कई लोग ये कह रहे थे कि वह अपनी खूबसूरती का गलत फायदा उठा रही हैं। इसके साथ ही अगर हम आपको तृप्ति के बारे में बताएं तो वह मराठी सिनेमा की टॉप एक्ट्रेसेस की लिस्ट में शामिल होती हैं। साथ ही वो एक शादीशुदा महिला है और उनके पति मधुर भी मराठी सिनेमा के जाने माने नाम हैं। इसके साथ ही बता दें कि एक्ट्रेस को अभी तक दो ही मराठी फिल्मों में देखा जा चुका है। उनकी पहली फिल्म 2018 में तो दूसरी फिल्म 2019 में रिलीज हुई थी, जिसके बाद उन्होंने अपना बॉलीवुड डेब्यू Adipurush से किया है।